आज हम बात करेंगे भारत और चीन के बीच टेंशन की, क्योंकि अभी हाल ही में Satellite के थ्रू कुछ तस्वीरें सामने आई हैं जो चीन की खामोशी का सच दिखा रही हैं। जरा सोचिए कि दुनिया के सबसे ताकतवर देशों में शुमार होने के बावजूद चीन इस तनाव पर इतना खामोश क्यों है। वो कहते हैं ना कि कुछ लोग शोर नहीं मचाते, सीधे करते हैं। चीन उन्हीं में से एक है और ये प्रैक्टिकली समझने की भी जरूरत है। चीन इतना बड़ा धोखेबाज है, आप इसका अंदाजा भी नहीं लगा सकते। हम जो सोच नहीं पाते, चीन वो करके बैठा है। चीन हमें एलएसी पर तनाव के बहाने फंसाकर दूसरी जगह से भारत के खिलाफ तैयारी में जुट गया है और तैयारी भी ऐसी है जो हैरान कर देगी। लेकिन भारत भी कम नहीं है, तुरंत चीन की चालबाजी को पकड़ लिया, क्योंकि ये उन्नीस सौ बासठ तो है नहीं जो भारत टेक्नोलॉजी की कमी से जूझ रहा हो या सैन्य क्षमता कम हो। अब टेक्नोलॉजी की रेस में भारत ने भी अपनी जगह बनाई है। वो बात अलग है कि चीन से भारत कई गुना अभी पीछे है। तो चलिए आज हम चीन की सीक्रेट स्ट्रेटजी को डिकोड करेंगे और आपको समझाएंगे कि कैसे चीन भारत को घेरने की कोशिश कर रहा है। सबसे पहले आपको बताते हैं कि मामला क्या है और ये पता कैसे चला कि चीन भारत के खिलाफ चक्रव्यूह बना रहा है। हाल ही में एक चैनल को कुछ Satellite तस्वीरें मिली हैं जो मैक्सर टेक्नोलॉजीज से ली गई हैं। मैक्सर टेक्नोलॉजीज के हाई रेजोल्यूशन इमेज को ध्यान से देखा तो पता चला है कि चीन डोकलाम के पठार पर ammunition यानी कि गोला बारूद का बंकर बना रहा है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इस तस्वीर में आपको कुछ बंकर बने दिखाई देंगे। डिफेंस एक्सपर्ट का भी दावा है कि चीन युद्ध की स्थिति में खुद को मजबूत करने की तैयारी कर रहा है। यहां चीन अपने गोला बारूद को बहुत आराम से स्टोर कर सकता है और सेफ्टी के एंगल से बात करें तो ये बहुत मजबूत और किसी भी धमाके को झेलने की पूरी क्षमता रखता है। अब आपको एक दूसरी तस्वीर दिखाते हैं जिसमें दिसंबर 2019 में यहां क्या था और 28 अक्टूबर 2020 में यहां कितना बदलाव हो गया। जो तस्वीर आप दो पार्ट्स में देख रहे हैं ये चीन की खुफिया चाल का एक सबूत है। मैक्सर टेक्नोलॉजीज के हाई रेजोल्यूशन इमेज में 2019 की तस्वीर को देखें तो तब यहां बंकर का काम शुरू भी नहीं हुआ था, यानी बंकर वाली जगह पर सिर्फ पेड़ पौधे और खाली जमीन पड़ी थी। लेकिन अक्टूबर 2020 में यहां पर कई बंकर बने देखे जा सकते हैं।
यानी एक साल से भी कम समय में चीन ने यहां बंकर का निर्माण कर लिया। कितनी तेजी से चीन ये काम कर रहा है, आप इसका अंदाजा लगा सकते हैं, जो इस बात का सबूत है कि चीन खामोशी के साथ भारत के खिलाफ जंग की तैयारी कर रहा है। फोर्स एनालिसिस के मिलिट्री विश्लेषक और प्रमुख Satellite imagery एक्सपर्ट सिमटेक की माने तो नए एम्यूनेशन बंकरों के निर्माण के पीछे चीन का मोटिव इन ठिकानों पर अपनी स्थिति को और मजबूत करना है, ताकि डोकलाम में झड़प की स्थिति में वो अधिक कुशलता से लड़ सके। ओपन सोर्स इंटेलिजेंस एनालिस्ट डेट्रेस्वा ने हाई कैपेसिटी वाली Satellite तस्वीरों के आधार पर बताया है कि चीन ने इस इलाके में अब भारत के किसी भी हवाई हमले को रोकने के लिए सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइलें, हेलीपोर्ट, हथियारों को रखने के लिए बंकर बना लिया है। इतना ही नहीं, इससे पहले आई तस्वीरों में साफ दिखाई दे रहा है कि डोकलाम में चीन ने अब सड़क भी बना ली है। मैक्सर टेक्नोलॉजीज के हाई रेजोल्यूशन Satellite इमेज में आप देख सकते हैं, आपको दो तस्वीरें दिखाई दे रही होंगी। नीचे की तरफ आप जो तस्वीर देख रहे हैं वो 8 दिसंबर 2019 की है, जहां पर आप देख सकते हैं कि कोई रोड नहीं है। 2017 के विवाद के बाद से ये बंद पड़ा था, लेकिन एक साल से कम समय में यहां कितना बदलाव हो गया। जो तस्वीर आप ऊपर की तरफ देख रहे हैं वो 28 अक्टूबर 2020 की है, जिसमें रोड पूरी तरह से बनकर तैयार हो चुका है। और इस रोड के तैयार होने का मतलब है चीन भारतीय सीमा के नजदीक अपने हथियारों, सैनिकों और तमाम युद्ध की स्थिति में लड़ने वाली सामग्रियों को आराम से भारतीय सीमा तक पहुंचा सकता है। Satellite तस्वीरों से पता चलता है कि डोकलाम में चीन का खतरा फिर बढ़ रहा है। Satellite तस्वीरें दिखाती हैं कि Bhutan की सीमा के 2 kilometre भीतर गांव बसाने के अलावा चीन ने उसी क्षेत्र में 9 kilometre अंदर तक सड़क भी बना ली है। मैक्सर टेक्नोलॉजीज के हाई रेजोल्यूशन Satellite imagery का एनालिसिस किया तो पता चला कि ये सड़क चीनी सेना को जम्पेलरी रिज तक पहुंचने में वैकल्पिक रास्ता दे सकती है, जिसे भारतीय सेना ने 2017 में चीनी सेना के साथ डोकलाम में हुई झड़प के बाद रोक दिया था। ये बंकर डोकलाम के उस साइट से करीब 7 kilometre की दूरी पर है, जहां पहले झड़प हुई थी। बंकरों का यह निर्माण ऐसे समय में सामने आया है जब भारत और चीन साल उन्नीस सौ बासठ के वॉर के बाद सबसे गंभीर सीमा गतिरोध का सामना कर रहे हैं। भारत इस वक्त एलओसी पर पाकिस्तान, एलएसी पर चीन और डोकलाम में भी चीन के खतरे से निपटने में लगा है।
नेपाल और बांग्लादेश की तेवर भी कभी-कभी भारत के खिलाफ होने पर यह भारत के लिए चुनौती बन जाते हैं। हालांकि भारत इन सभी जगहों पर पूरी तरह से मुस्तैद है और गुस्ताखी का जवाब देने के लिए भारतीय सेना पूरी तरह से सक्षम है, लेकिन टेक्नोलॉजी के लिहाज से चीन से निपटना भारत के लिए बड़ी चुनौती होगा।